नाव स्टाटिब दा हाडवेड सब्ट ले अहेड अध्न पर दो आगे बढ़ गए एकसेप्ट हमीद तो इन फॉर्ण्ट अफ़ फाडवेड सब्ट हमीद अक्चुली स्टॉप बादार चिल्डर्र इडिड नॉट फाइंड इंटरस्टिंग उसको इंटरस्टिंग नहीं रोटी लगा वह बतार वो बाकी बच्चे सब दोस्त आगे बढ़ गए एकसेप्ट हमीद मतलब हमिद को छोड़के ठीक है एक सब हमीद अनली हमीद अब इस टेर्ड दयार बाकी सारे सब चले गए मतलब 6 एक सबावीद को छोड़के बाकी अगे चले गए एप्यार आफ कॉट इस अप्रक्शन तॉम्स मीन्स जिससे रोटी रोटी को पकड़ के शेखते हैं सो वाट इस टॉम्स ना टॉम्स मीन्स एट टूल विद टू मुवेबल आर्म्स डाट आर्ट जोएंट एट वन एट टूल एक ऐसा ऐसी मतलब एक टूल है मतलब उसकी मतलब जो नजर है उसमें अटक जाता है उसकी दादी में के पास तॉम्स नो टॉम्स इन इस हाउस ठीक है इच टाइम सी मेड चापाटी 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 उनो चापाटी से बनाता है तो क्या होता है रूटी को जब सेकने जाता है आग में ताइम सी बान्ट हर फिंगर्स उसकी उंगली जल जाता है सो इप दे इन इप रूड यह व्लूड आपक जाते हैं तो इप हमीड अलदी हमीड थान्ट ठाट ठीक है inside his mind, all these thinking are moving inside the mind of Hamid सारे चिंता है उसके दिमाग में घूम रहा है if he bought these tongs अगर Hamid ये tongs खर दिलते है she would be happy और उसकी she means Hamid's grandmother Amina, Amina would be happy Amina को खुशी मिलेगा it would be a useful item in the house मतलब this one is not a useless thing like toys or etc actually Hamid thought about his grandmother here you can find out Hamid's love for his grandmother उसके दादी में के लिए ये जो love था, तो it would be a useful item in the house, घर के लिए एक useful item होगा, he asked the shopkeeper, तो क्या करता है he asked shopkeeper this is of no use to you is it for sale so he asked the shopkeeper जैसे shopkeeper को पूछते है कि this is of no use to you, मतलब that time here actually the line is not given he asked the shopkeeper is it for sale वो shopkeeper से पूछते है is it for sale क्या ये sale के लिए है तो this is of no use to you मतलब this tongs is no use to you मतलब my dear child it is actually the reply this line is the reply of the shopkeeper ठीक है, दुकांदार का reply है हाँ, जैसे ही उसने दुकांदार को पूछे टॉंक्स के लिए है दुकांदार reply करता है this is of no use to you ये तुम्हारे कोई काम का नहीं है बिटा हामित की लिद्यों जो है थोड़ा बैट जाते है why he had sunk because the shopkeeper said it is 6 पैसे और he had no 6 पैसा उसके पास तो 6 पैसा है यह नहीं तो उसके थोड़ा दिल पर चोट लगते है चोट नहीं मतलब दिल बैट जाते है क्योंकि he thought that so if it costs 6 पैसे then I could not be able to buy it तो वो यह खरी दिने की खरीद नहीं पाएगा ठीक है that's why his heart sent ठीक है उसके रिदय बैट जाता है मतलब he felt a pain inside his heart उसके रिदय में थोड़ा मतलब उसको दुख होता है he picked up his courage but he was not defeated वो अपने हार नहीं माल लेता है he picked up his courage जैसे बड़े लोग थोड़ा मोलभाव करते है उसी तरह से he picked up his courage अपने courage लाता है अपने अंदर छोटा बच्चा होता क्या हो लेकिन courage लाता है and said firmly और एकदम firmly मतलब with जिसे कहते हैं मतलब एक ही बात बोलूँगा वही वही final I will say only one time and it is the final and firm लेक तम द्रिरता के साथ क्याते है will you take three will you take three क्या तुम तीन पैसे लोगे मतलब will you give me these tongs by the cost of three पैसे and work time और उसके बाद आगे बढ़ जाता है मतलब as if he was showing that I have no interest ठीक है कभी कभी देखे नहीं दुकांदर को छोड़के चले जाता है तब दुकांदर बोला ताओ आओ आओ लेलो बिटा लेलो ठीक है चलो वही दो and he worked on afraid that the subkeeper would scream at him ये सोचराता है उसके साथ ये डर भी लगड़ा था को के subkeeper would say do you want to buy 6 पैसे a tong that cost 6 पैसे you want to buy in 3 पैसे so how dare you to say that मतलब इस तरह से चलाएंगे उर स्क्रीम स्क्रीम मेंज चलाना जिसको बलते है मतलब speaking in a loud voice at him मतलब उसके उपर चलाएंगे but because he said only half of the cost but the man called him लेकिन the subkeeper man means subkeeper called him back and gave him the tongs और उसको ये tongs दे देते हैं हमिद put it on his shoulders और हमिद after buying the tongs हमिद put it on his shoulders अपने कंधे पे लेते हैं उसको like a gun एक बंदुक के तरह जैसे लोग जो लंबे लंबे बंदु नहीं तरह पिस्तोल नहीं लंबे बंदु लोग कंधे पे रखके फोटो फोटो कीच बाता है पहले जमान में था आज गल नहीं है तो like a gun एक बंदुक के तरह अपने कंधे पे रखते हैं and filled with pride and he filled with pride his heart उसकी रिदर filled with pride मतलब गर्ब से भर जाते हैं कि कैसा कर join his friends and with pride he joined his friends अपने दोस्तों के साथ join करते हैं कौन सा proudness now he had buy something first thing and he got his desire thing उसके उसको अपनी मन चाहा चीज़े मिल गए मौसिन से लेकिन यहाँ पर एक चीज़े है मौसिन से बोल रहे why have you